इस वीडियो में हम सीखेंगे counting यानि गिंती English में साथ में हम ये भी सीखेंगे कि इन numbers को हम English में कैसे लिखते हैं यानि इनकी spellings क्या हैं इस वीडियो में हम दो numbers पढ़ेंगे 5 and 6 यानि 5 और 6 चले हम शुरू करते हैं अपनी screens की तरफ देखिए ये है five five यानि पांच five और five की spelling क्या है f i v e five five की क्या spelling है f i v e five five यानि पांच f i v e five और ये है six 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 यानि six यानि छे और six की spelling क्या है अब हम five को लिखने का तरीका सीखेंगे लेकिन उससे पहले हम थोड़ा पिछला दोहरा लेते हैं ये क्या है ये क्या है ये क्या है five और five की spelling क्या है सबसे पहले एक सीधी लकीर फिर एक और सीधी लकीर इस तरहा और फिर एक गोल आधा दाइरा ये हो जाएगा five और five की spelling क्या है एफ आई वी ए फाइव एक बाप फिर से लिखते हैं five लिखने का क्या तरीका है एक सीधी लाइन दूसरी सीधी लाइन और फिर एक गोल दाइरा आधा दाइरा ठीक है और five की spelling क्या है एफ आई वी ए फाइव चले हम एक बाप फिर से लिखते हैं five को लिखने का तरीका क्या है एक सीधी लकीर दूसरी सीधी लकीर और आधा दाइरा और five की spelling क्या है अब हम six को लिखने का तरीका सीखेंगे लेकिन उससे पहले हम थोड़ सा पिछला दोर आते हैं ये क्या है six six और six की spelling क्या है s i x six यानि छे six को लिखने का तरीका ये है कि पहले आप एक तिर्ची लाइन लेकर आएंगे उपर से नीचे तक और फिर यहां से थुछा गोल करके वापिस उपर एक गोल दाइरा पूरा बना देंगे और ये हो जाएगा six six और six की spelling क्या है एस आई एक्स शेक्स चले हम एक बार फिर से लिखते हैं six को लिखने का तरीका क्या है एक तिर्ची लकीर आएगी और थोड़ सी गोलाई में आएगी और फिर हम नीचे से इसको गोल कर देंगे और फिर यहां से इधर तक जोड देंगे बिल्कुल सीधी तिर्ची लकीर नहीं होगी शुरू से ही थोड़ी सी गोल सी होगी ठीक है और six को लिखने का तरीका क्या है? मतलब spelling को लिखने का S I X Six चले हम एक बार फिर से लिखते हैं पहले एक तिरची लखी जो थोड़ी सी गोल सी ही होगी और फिर हम यहां से गोल कर देंगे यह हो गया six और six की spelling क्या है? S I X Six बिलकुल ठीक अब हम एक छोटी सी मश क्या exercise करेंगे सामने दी हुई तसावीर को हमने गिनना है यानि जो teddy bears दिये वे हैं यहां पे जो बच्चे बने हुए हैं हमने इने count करना है या गिनना है और फिर बताना है कि यह नंबर में कितने हैं ठीक है? और जब हमें यह मालूम हो जाएगा तो फिर हम सामने दी हुई lines पर वो नंबर लिख देंगे चले हम शुरू करते हैं गिनना एक, दो, तीन, चार, पांच यानि पांच यानि सामने दी हुई line पर हम क्या लिखेंगे? फाइव या पांच और फाइव की spelling भी English में चले हम लिखते हैं फाइव लिखने का क्या तरीका है? आप भी मुझे बताईए और मेरी मदद कीजिए एक सीधी लकीर फिर एक नीचे लकीर और फिर एक आधा दाइरा ये हो गया फाइव और अब हमने फाइव की spelling लिखनी है आप भी मेरे साथ पढ़िए एफ आई वी ए फाइव फाइव यानी पांच चलें अब नीचे आजाएए अब हम इन दिये हुए बच्चों को काउंट करते हैं एक दो तीन चार पांच छे वान तू थ्री फाइव यानी छे सामने दी हुई लाइन पर हम क्या लिखेंगे सिक्स या छे चलें हम लिखते हैं सिक्स लिखने का क्या तरीका है एक तिर्शी सी लखीर होगी जिसे हम नीचे से गोल सा करेंगे और फिर एक गोल दाइरा सा बना कर यहां पर जोड देंगे यह हो जाएगा सिक्स और सिक्स को लिखने का तरीका क्या है सिक्स की स्पैलिंग बताईए अब मुझे एस आई एक्स सिक्स बिलकुल ठीक यानी छे फाइव इस वीडियो में आपने क्या सीखा? इंग्लिश में काउंटिंग और कौन से दो नमबर सीखे? पाँच और छे यानी फाइव और सिक्स और फाइव और सिक्स को इंग्लिश में लिखने का तरीका भी और उनकी स्पैलिंग भी अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें और साथ में दोराने की भी कोशिश करें इस सरह आप इंग्लिश में गिंती बहुत जल सीख जाएंगे